सामने स्क्रीन पर जो फ़ोटोज़ आप देख रहे हैं, ये कालरा और डैनी की हैं। कालरा जिनके द्वारा रा, जो कि सूर्य प्लेनेट के निवासी हैं, सिक्स डायमेंशन के निवासी हैं, उनके द्वारा जो जानकारी कालरा के माध्यम से हमें प्रदान की गई है, मैं वो आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आप एग्जैक्टली कालरा की भाषा में इस जानकारी को जानना चाहते हैं तो आप law of one Kalra recording search कर सकते हैं। जैसा कि हम पिछली कड़ी में भी ये बात कर रहे थे कि किस तरीके से अब ये जो प्लेनेट है हमारा, ये फोर्थ डायमेंशन में जाने वाला है। एक तो निवासी होते हैं जो जिनकी डायमेंशन चेंज होती है और एक खुद प्लेनेट की डायमेंशन चेंज होती है। तो यहाँ पर ये एक बहुत अच्छी बात रा ने कही कि ये जो हमारा पृथ्वी प्लेनेट है, इसकी डायमेंशन हर, हर हाल में ये फोर्थ डायमेंशन में जाने वाला है। इसके निवासियों की बात नहीं हो रही, इसके सब निवासियों की बात नहीं हो रही, लेकिन पृथ्वी प्लेनेट, ये वाला हमारा प्लेनेट ज़रूर फोर्थ डायमेंशन में चला जाएगा। वो बताते हैं कि बहुत रेयर केस में होता है, जैसे मेल्डेक के केस में हुआ कि मेल्डेक जा ही नहीं सका अपनी डायमेंशन में, आगे जा ही नहीं सका, वो फोर्थ डायमेंशन में जा ही नहीं सका और वो ख़त्म हो गया। ऐसा बहुत कम होता है कि कोई प्लेनेट नेक्स्ट डायमेंशन में ना जा सके। पृथ्वी के साथ ऐसा नहीं है, हमारी पृथ्वी ज़रूर फोर्थ डायमेंशन में जाएगी। अब ये जो युद्ध होता है ये मानसिक है और विचारिक है। तो ये जो युद्ध है इसमें अगर महासंत अपने चार प्लेनेट लेकर आता है तो इधर से जो ओरियन ग्रुप है वो भी चार प्लेनेट लेकर आता है। शक्ति की बात अगर की जाए तो वो ये जो युद्ध होगा ना इसमें शक्ति समान है, शक्ति दोनों तरफ है। न सिर्फ शक्ति दोनों तरफ है बल्कि जो ये शक्ति है इसका जो सोर्स है क्रिएटर, वही शक्ति वहीं से इन दोनों ने शक्ति हासिल करी है। हाँ, इसका इस्तेमाल अलग अलग हो रहा है लेकिन शक्ति वहीं से दोनों ने हासिल करी है। अलग अलग तरीकों से उसका इस्तेमाल हो रहा है, अलग अलग जगह पे उसका इस्तेमाल हो रहा है। शक्ति तो एक ही स्थान से हासिल की है। समझ लीजिए कि दो सेनाएं लड़ रही हैं, बराबर सैनिक हैं, सैनिकों के पास हथियार, बारूद, गोला सब बराबर का है, लेकिन फर्क क्या है? एक अच्छे के लिए उसका इस्तेमाल कर रहा है, हो सकता है कोई देश के पास गोला बारूद है वो उसका इस्तेमाल डेवलपमेंट के लिए कर रहा है, किसी के पास है तो वो उसका इस्तेमाल बर्बादी के लिए कर रहा है, बस फर्क यही है। अब ताकत तो दोनों के पास इक्वली है, लेकिन फिर भी महासंत ज़्यादा पावरफुल है क्योंकि महासंत के साथ क्रिएटर की पावर है, क्रिएटर की शुद्ध ऊर्जा, और उसका इस्तेमाल भी सही जगह पे हो रहा है।
अब जैसे चार ग्रह लेकर आता है महासंत और चार ही प्लेनेट के साथ ओरियन ग्रुप पे आता है, लेकिन जो जिस डायमेंशन के लिए युद्ध चल रहा है, जैसे ये पृथ्वी है ना थर्ड डायमेंशन, इसके लिए अगर युद्ध चल रहा है तो इसके निवासी ऑटोमेटिकली किस तरफ इनका झुकाव है, ज़्यादा झुकाव किस तरफ है। अब इस धरती के भी तो जो कुछ प्रतिशत निवासी होंगे उनका झुकाव महासंत की ओर होगा, ऑटोमेटिकली होगा, चाहे उन्हें पता भी ना हो कि है, मतलब अच्छाई की तरफ उनका झुकाव होगा, क्रिएटर के साथ कनेक्टेड होंगे। और दूसरी तरफ कुछ होंगे जो ओरियन ग्रुप के साथ कनेक्टेड होंगे। तो जिनकी संख्या ज़्यादा होगी वो जो मान लेते हैं ये पृथ्वी प्लैनेट है, इस पर जिनकी संख्या ज़्यादा होगी, यकीनन महासंत की ही संख्या ज़्यादा होगी, यही आसार नज़र आ रहे हैं, तो वो ऑटोमेटिकली अपने ग्रुप को पावरफुल कर देगा। यानी चार प्लेनेट हैं लेकिन एक साइड ऑटोमेटिकली पांच हो जाएंगे। अगर ज़्यादातर लोग महासंत के साथ जुड़ जाते हैं, जैसे आज हम लॉ ऑफ वन के ज्ञान को समझ रहे हैं, हम समझ रहे हैं कि किस तरीके से क्रिएटर तरंगे हैं, प्रेम है, तरंगों को फोकस किया गया है, उस परमात्मा की क्रिएशन में प्रेम है, जहाँ प्रेम की तरंगे फोकस होती हैं वहाँ निर्माण हो जाता है, और वो क्रिएटर एक है। जैसे जैसे हम इस ज्ञान को समझ रहे हैं, हम ऑटोमेटिकली महासंत के साथ जुड़ते जा रहे हैं, उनके साथ कनेक्ट होते जा रहे हैं, महासंत को याद कर रहे हैं, उनके साथ ध्यान लगा रहे हैं, उनसे प्रेयर कर रहे हैं, ऑटोमेटिकली वहाँ कनेक्टेड होते जा रहे हैं। तो क्या होगा, जैसे कि हमने पहले भी जाना था कि अपने आप ऑटोमेटिकली ये कार्य डबल होता जाता है, यानी एक से दो, दो से चार, चार से आठ, ये अपने आप ही डबल होता जाता है। तो अगर थोड़े से भी अधिक लोगों का झुकाव यदि महासंत की तरफ हो जाता है तो अपने आप लॉ स्क्वायर लगता जाएगा, ये बहुत पावर बढ़ जाएगी और हम सब मिलकर फिर ओरियन ग्रुप को हरा पाएंगे, अपने लिए फोर्थ डायमेंशन का रास्ता खोल पाएंगे। अब जैसा कि हमने पहले जाना था कि ये युद्ध मानसिक स्तर पर होता है, वैचारिक स्तर पर होता है, तो ये युद्ध अभी चल रहा है, आगे और बढ़ेगा। ये जैसे कोई व्यक्ति कोई अच्छा कार्य करने जा रहा है, कुछ उसके अंदर पॉजिटिविटी है, मान लेते हैं उसका झुकाव महासंत की तरफ है, चाहे वो ना जानता हो कि महासंत की तरफ है, नाम चाहे उसे ना भी पता हो, लेकिन है। तो जो ओरियन ग्रुप है, जब वो सकारात्मक दिशा में जाने लगेगा, परमात्मा के प्रेम की ऊर्जा को फील करते हुए उसके थ्रू कुछ करने लगेगा, अच्छा करने लगेगा, तो मानसिक स्तर पर उस तक कुछ मैसेज, अगर ओरियन ग्रुप उस पर काबू करना चाहेगा तो उस तक कुछ मैसेज आएंगे कि नहीं ये नहीं करना चाहिए। और ये किस तरीके से आएंगे? ये इस तरीके से आएंगे कि जो वो व्यक्ति है वो उसको कंफ्यूज कर दें। कंफ्यूज मतलब उसको अच्छा कार्य करना गलत लगने लगे और गलत कार्य करने के लिए वो कुतर्क अपने आप को देने शुरू कर दे।
फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कोई व्यक्ति बहुत अच्छा है, मान लेते हैं वो ऑफिसर है, वो बहुत अच्छा है, उसके पास में बहुत पावर है और उसकी नीयत बड़ी नेक है कि मैं अपनी पावर्स का, अपने जो मुझे ड्यूटी मिली गई है उसका बेहतर तरीके से लोगों के कल्याण के लिए सही तरीके से इस्तेमाल करूँ, मैं रिश्वत ना लूँ, मैं गलत काम ना करूँ, एक उस तरह का उसका माइंडसेट है और वो बहुत एक अच्छे ऊँचे स्तर पर, पावरफुल स्तर पर है। और मतलब इस तरह का व्यक्ति मान लेते हैं महासंत की ओर झुका हुआ। अब क्या होगा, अब अगर ओरियन ग्रुप उस पर कब्जा करना चाहेगा तो उसके माइंड में, जैसे मान लेते हैं उसको रिश्वत का ऑफर आता है, तो वो क्योंकि एक नेक व्यक्ति है, वो अपनी पावर्स का मिसयूज नहीं करना चाहता, तो वो नहीं, नहीं लेना चाहेगा, महासंत की ओर झुका हुआ है ना। अब ओरियन ग्रुप अगर उसके माइंड पर काबू करना चाहेगा तो वो उस तक एक मैसेज कन्वे करेगा, ले लो। क्यों? क्योंकि अगर तुम नहीं लोगे ना तो तुम्हारा ये कार्य कोई और करेगा, वो ले लेगा। लोगों का ये कार्य तो हो नहीं सकता, लोग तो ठगे ही जाएँगे, तो फिर तुम अपने लाभ से पीछे क्यों हटते हो? तुम इस रिश्वत को ले लो, लेकिन तुम इस कार्य को पूरी तरह से ना करो, तुम थोड़ा अच्छी तरह से करो। यानी अलग-अलग तरह से उसके माइंड में ओरियन ग्रुप के द्वारा जो वो अच्छा कार्य करने जा रहा है उसके विपक्ष में कुतर्क प्रस्तुत किए जाएँगे, और वो कुतर्क इस तरह के होंगे कि वो उसके माइंड को डाइवर्ट करें, उसको अच्छा कार्य करने से रोकें, उसको ये समझाएँ कि कोई लाभ नहीं होगा करने से, तेरा भी लाभ नहीं होगा और किसी का भी लाभ नहीं होगा। इस तरह का उसका थिंकिंग प्रोसेस बनाने की कोशिश करें। अब अगर ऐसी स्थिति में वो व्यक्ति पॉजिटिविटी की तरफ अधिक झुका हुआ होगा तो महासंत भी तो अपनी पावर्स का इस्तेमाल करते हैं, तो उसे सपोर्ट मिल जाएगी और वो इन कुतर्कों को फौरन पहचान जाएगा, ना सिर्फ पहचान जाएगा बल्कि इनको मानसिक रूप से ही हो रहा है ये करारा जवाब देके, इनको बिल्कुल तोड़ मरोड़ के, जैसे कुतर्क आया है ना दिमाग में, उस कुतर्क को भी लात मार के एक पावरफुल तर्क अपने आप को देकर पॉजिटिव दिशा में आगे बढ़ जाएगा। ये समझ लीजिए गलत दिशा में ले जाने के लिए, गलत दिशा में गाइड करने के लिए कोई आया, लेकिन व्यक्ति की खुद की इंट्यूशन इतनी तेज थी कि नहीं, ये तो मुझे गलत गाइड कर रहा है, और वो अपने सही ट्रैक पर चलता रहा। और अगर देखा जाए तो इस तरह के युद्ध अभी फिलहाल भी चल रहे हैं मानसिक स्तर पर, आगे और बढ़ने वाले हैं। और ये काम ऐसा नहीं है कि सिर्फ ओरियन ग्रुप के द्वारा होगा, ये महासंत के द्वारा भी होगा, इसके अपोजिट भी होगा। यानी कुछ लोग जो गलत दिशा में चल रहे हैं।
उनका मन उनके सामने एक सुंदर तर्क भी प्रस्तुत करेगा कि मत जा, रुक जा, ये गलत है, कोई लाभ नहीं होने वाला। और हर पल, क्योंकि फ्री विल का नियम लागू है ना, तो जिस सेकंड, जिस पल व्यक्ति ने अपने फ्री विल का सही इस्तेमाल कर लिया, उसी पल ट्रैक बदल जाता है। ये समझ लीजिए आप दरवाजे तक पहुँच गए, बिल्कुल मंजिल तक पहुँच गए, लेकिन अगर आपने दरवाजा खोला नहीं, एंटर किया नहीं और मुड़ गए, तो बस फिर मुड़ गए, फिर दिशा बदल गई, फिर आपका रास्ता बदल गया। कुछ ऐसे ही जब कोई ओरियन ग्रुप की तरफ झुका हुआ व्यक्ति है, नेगेटिविटी की तरफ झुका हुआ व्यक्ति है, वो भी जब माइंड में कोई उसके गलत विचार आ रहा है और मन कोई सुंदर तर्क जो महासंत की साइड से उस तक फेंका जा रहा है उसे कैच कर पा रहा है, तो हो सकता है वो अपना ट्रैक बदल के महासंत की साइड मुड़ जाए। ये भी हो सकता है। यानी पावर्स का इस्तेमाल दोनों तरफ से हो रहा है और पावर्स का इस्तेमाल इस तरीके से भी, इस खतरनाक तरीके से भी हो रहा है, क्योंकि जैसे कि हमने जाना था ना कि जो ओरियन ग्रुप है वो टेक्नोलॉजी में मास्टर है, तो टेक्नोलॉजी के माध्यम से कुछ गलत इंफॉर्मेशन आए और व्यक्ति ओरियन ग्रुप की तरफ झुक जाए, इसका भी बहुत होने के चांसेस हैं। अब ये चीज़ अगर सीधे सरल तरीके से समझी जाए तो ये तो हो भी रहा है ना कि अगर जिस तरीके के आप वीडियोस देखेंगे, जिस तरह का आप ज्ञान लेना चाहते हैं, उसी तरह की वीडियोस आपके सामने आती हैं, उसी तरह की चीज़ें आपके सामने आती हैं, उसी तरह का ज्ञान आपके सामने आता है। तो हो सकता है कि ओरियन ग्रुप मिसगाइड करने के लिए, ट्रैक से भटकाने के लिए, अपनी साइड में करने के लिए कुछ गलत डरावनी सी इंफॉर्मेशन, झूठी इंफॉर्मेशन स्प्रेड करे और लोग उसको सत्य मान के उसकी तरफ झुक जाएं, ये भी हो सकता है। लेकिन फिर भी ये बात याद रखनी है कि महासंत की पावर भी बहुत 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 ज़्यादा है। ओरियन ग्रुप के साथ एक चीज़ और काम करती है, वो कहते हैं या तो मेरा या किसी का नहीं। यानी वो ये कोशिश भी करते हैं कि या तो इस प्लेनेट के निवासी उनके साइड हो जाएं और अगर नहीं हो रहे तो ये पूरा का पूरा प्लेनेट ही नष्ट हो जाए, जैसा मेल्डेक के साथ हुआ। और ये तभी हो पाता है ना कि जब गलत इन्फॉर्मेशन फैलाई जाती है और उस पर यकीन करके कदम आगे बढ़ाए जाते हैं और खुद ही खुद के दुश्मन बन जाते हैं। यानी ओरियन ग्रुप की टेंडेंसी है कि या तो ये प्लेनेट झुकेगा हमारी तरफ, नहीं झुके तो बेशक खत्म ही हो जाए। दूसरी तरफ महासंध वो ये चाहेगा कि इस प्लेनेट के निवासी ये प्लेनेट जाए हमारी तरफ, और अगर नहीं भी जा पाता तो भी ये नष्ट ना हो, तो भी ये इसी डायमेंशन में बना रहे, ये खत्म ना हो, जीवन बना रहे, सुंदर जीवन बना रहे इस पर। आप सभी पर परमात्म सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परम धाम में स्थान प्राप्त करें। सामने स्क्रीन पर जो फोटो।